ओके स्टूर्ण थर्ड देख रहे हैं I creep along the ground जो जमीन पर रहता है जमीन पर रहता है creep along the ground मतलब जमीन पर रहता है जमीन पर रहता है P-U-M pumpkin P-U-M-P-K-I-N pumpkin then I am a red fruit so red fruit क्या है एपल यह double P-L-E okay student यहां तक समझ में आया तो चलिए next हम start कर रहे parts of plant okay जो plants हम देखेंगे ना उस plants के जो part है इन plants parts के बारे में information लेनी है figure देख सकते हो आप figure यहां पर दिया गया है bird है, flower है, leaf है, steam है, node है, primary root है, lateral root है उसके बाद यह देखें इस तरीके से बनाए गया है root system या शूट system okay इसको हम देखने वाले है अभी so we do different kinds of work with different parts of our body यह ध्यान में रखना, कि हम अपने शरीर के विभिन्न हिस्तों से विभिन्न प्रकार के काम करते है okay, we do different kinds of work with different parts of our body मतलब human body है न हमारी, उस human body से जितने भी parts connected होते है यह नाक है समझो, hand है, ear है, nose है, eye है, इनका काम का है इन सभी चीजों से हम अपने शरीर के विभिन्न हिस्तों से अलग-अलग प्रकार के काम करते है उसी तरह, okay, in the same way उसी तरह, in the same way, the different parts of our plant have different works to do मतलब उसी तरीके से, जेस तरीके से इनसान विभिन्न हिस्तों का यूज़ करके विभिन्न काम करता है, उसी तरह, पौदे भी, अलग-अलग हिस्तों का इस्तिमाल करते है ओके, so, observe a plant in the garden garden में किसी भी plants को observe करो the part above the ground is the trunk मतलब यहाँ पर देखिए, यह जो इतना जो portion है, यह portion देखिए, ओके, इसके नीचे का जो पार्ट है यह जमीन के अंदर है, ओके, यह सभी क्या है, जमीन के अंदर है, और यह जो उपर का जो पार्ट है